हमारे दो जरूरी आइडेंटिटी कार्ड्स, पहला PAN card और दूसरा आधार कार्ड। अगर आपने इन दोनों को 31 मार्च से पहले लिंक नहीं करवाया है तो तुरंत करवा लीजिए, क्योंकि इसके लिए आपको भारी जुर्माना भरना पड़ सकता है। क्या है पूरा मामला बताएंगे आपको, लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ जयंती झा और आप देख रहे हैं Spark News. भारत सरकार ने PAN card को आधार कार्ड से लिंक करवाने के लिए 31 मार्च 2021 तक का समय दिया है। अब अगर लास्ट डेट यानी 31 मार्च तक आपने आधार कार्ड को PAN card से लिंक नहीं करवाया तो इसके लिए आपको 1000 रुपए जुर्माना भरना होगा। ये इनकम टैक्स लॉ 1961 में जोड़ी गई धारा 234 एच की वजह से हुआ है, जिसे सरकार ने 23 मार्च को लोकसभा में पारित वित्त विधेयक 2021 के अंतर्गत पास कराया है। अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि जुर्माना देकर मुश्किल खत्म हो जाएगी तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर आप लास्ट डेट तक अपने PAN card को आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाते हैं तो आपका PAN card invalid हो जाएगा, यानी तय तारीख के बाद वित्तीय लेन देन में PAN card का इस्तेमाल नहीं हो पाएगा। जहां भी PAN card की जरूरत होगी वहां पर आप इसे इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। इसका असर सभी तरह की बैंकिंग लेन देन, म्यूचुअल फंड, डीमेट खाता खोलना, नया बैंक खाता खोलने पर पड़ेगा। बिना PAN card के ये सारे काम आप नहीं कर पाएंगे। अब अगर आपके दिमाग में सवाल आया हो कि क्या लिंक करवाने के लिए टाइम लिमिट एक्सटेंड नहीं हो सकता, तो आपको बता दें कि टैक्स एक्सपर्टीज का कहना है कि अब PAN card को आधार कार्ड से लिंक करवाने की तारीख बढ़ने की उम्मीद नहीं है, क्योंकि बजट प्रस्ताव 1 अप्रैल 2021 में लागू होंगे। ऐसे में टाइम लिमिट बढ़ने की गुंजाइश न के बराबर है। अब ये खबर सुनने के बाद अगर आप आधार कार्ड को PAN card से लिंक करवाना चाहते हैं तो आपको उसका भी तरीका बता देते हैं। यहाँ सबसे पहले आपको आयकर विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट www.incometaxindiaefiling.government.in पर जाना होगा। अपनी बाईं तरफ लिंक आधार के ऑप्शन पर क्लिक करें। अपने स्टेटस को देखने के लिए क्लिक here पर क्लिक करें। फिर नई विंडो पर PAN और आधार की डिटेल्स भरें। इसके बाद ही अपना स्टेटस चेक कर लें। यहाँ आपको मालूम हो जाएगा कि आपका आधार कार्ड पहले से PAN card से लिंक है या फिर नहीं। अब अगर आपका अकाउंट नहीं बना है तो पहले रजिस्ट्रेशन करें। यहाँ आपको PAN, आधार नंबर और नाम भरना होगा, जिसका ओटीपी आपके लिंक्ड मोबाइल नंबर पर आ जाएगा। ओटीपी भरने के बाद ही आपका Aadhaar card PAN card link हो जाएगा। 31 मार्च आने में सिर्फ कुछ ही दिन बाकी हैं, इसलिए अगर आपने अभी तक अपना आधार कार्ड और PAN card link नहीं करवाया है तो जल्दी से करवा लीजिए। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए नमस्कार।